नमस्कार पशुपालक साथियों, आज का एक बहुत ही स्पेशल वीडियो आप भाइयों के लिए लेके आ रहे हैं नरेंद्र भाई के डेयरी फार्म से। और सामने देखिए, वैसे मैं आपको दिखा भी देता हूँ, इधर जो है भाई का डेयरी फार्म का नाम, कॉन्टैक्ट नंबर सारा कुछ लिखा है। और एक स्पेशल जो है ये आज ओकेज़न कह लो, एक स्पेशल जो टाइम है, सामने सबसे पहले इधर खड़ी है जी मोटरसाइकिल और पीछे एक बहुत बड़ी जोटी और उससे पीछे जो है बहुत सारे अपने जो भाई हैं, जो साथी हैं, वो आए हैं। स्पेशल एक वीडियो रहने वाली है, तो जितने भी पशुपालक साथी जुड़े हैं वो सारे के सारे भाई देखिए, हरियाणा मुर्रा में जो एक नंबर पे है आज की डेट में पशुपालन के काम में जो है वो हरियाणा एक नंबर पे है, उसका कारण भी आप देख पा रहे होंगे। बहुत सारे मेले आजकल होने लगे हैं और एक अभी ताज़ा ताज़ा जो महम में मेला हुआ है, उस मेले में जो है ये जोटी पहला इनाम जीत के जो है पहले नंबर पे रही है और मोटरसाइकिल जीत के आई है। और मोटरसाइकिल जीतने की खुशी में और वैसे भी सारा कुछ आप जोटी का डिटेल से जानकारी लेंगे। जोटी बेच भी दी है भाई साहब ने और पीछे देखिए बहुत सारे भाई जो आए हुए हैं। ये हरियाणा का चाव होता है, नहीं तो हमने देखे हैं कि अगर हम यूपी वगैरह की जगह जाएं और बोलें कि जी ये जोटी पहले नंबर पे आई है तो 10-15 भाई भी इकट्ठे होने मुश्किल हो जाते हैं। लेकिन हरियाणा का पशुपालक जो है वो एक पशु के साथ अपना जुड़ाव जो है वो बच्चों की तरह महसूस करता है। तो नरेंद्र भाई के डेयरी फार्म पर हैं, बात कराएंगे नरेंद्र भाई से, पूछेंगे सारी बातें, कितना दूध दे के आई है और पहले नंबर पे रही है, मोटरसाइकिल जीत के आई है, तो बहुत बड़ी बात है। तो सबसे पहले तो मैं दिखा देता हूं आपको जोटी और फिर पूछते हैं नरेंद्र भाई से इसके बारे में सारा कुछ। सबसे पहले नरेंद्र भाई, बड़ी बड़ी शुभकामनाएं आपको, पूरी फैमिली को।
Thank you भाई साहब, आपका यहाँ पर पहुंचने पर हार्दिक अभिनंदन भाई साहब, और जो भी भाई वीडियो देख रहे हैं सभी को मेरा नमस्कार।
तो नरेंद्र भाई ये बताओ कि पहले नंबर पे अपनी जोटी रही है, कौन सी कैटेगरी में रही है?
सुरेंद्र भाई दो दांत है और सत्रह के आसपास इसने दूध निकाला है।
हाँ हाँ, सत्रह किलो दूध दिया है, ठीक है।
हाँ जी भाई साहब, के डी एफ ए में जो मैम के अंदर मिला था उसमें फर्स्ट पोजीशन आई है भाई साहब।
हाँ हाँ, और वैसे सत्रह किलो मेले में जाके तो हर पशु हाँ हाँ
मेले में जाके अपसेट होगी भाई साहब। एक सबसे बड़ी गलती मैं के डी एफ ए की निकाल रहा हूँ, उसने भाई साहब जो टी मिल्क फ्यूरो में आने के बाद ना तो बोतल लगवाई ना टीका लगवाया, ऑब्जेक्शन कर दिया भाई साहब, और सभी के पशुओं को बोतल लगने लग रही थी।
हाँ हाँ, अच्छा,
डर सिर्फ इस बात का था भाई ये जोटी ना जीत जाए, लेकिन मालिक ने भाई साहब बहुत बढ़िया साथ दिया, ये जोटी अपना फर्स्ट आई थी।
हम्म हम्म, ठीक है। तो दो दांत की कैटेगरी में जीती है, ठीक है।
दो दांत भाई साहब।
मैं एक बार जोटी दिखा देता हूं। देखिए जी, दो दांत की कैटेगरी में पहले नंबर पे रही है। और जब आप जोटी की तरफ देखते हैं तो देखिए बड़ी बड़ी जोटियां जो है छह दांत या जैसे लगता है तीसरे ब्यांत का पशु नहीं होता, उतना बड़ा शरीर जो है आज भी जोटी का है। और ये वीडियो आप शूट कर रहे हैं, मैं बता भी देता हूं, चार बज के सत्ताईस मिनट हुए हैं और आठ मार्च के दिन, तो शायद कल शाम को ही आए हैं पशु।
कल शाम को आई, लेट आई थी।
भाई साहब शाम को।
कल शाम को ही सात तारीख को ही उधर मेले से जो है पशु रिलीज किए हैं मेला कमेटी ने, और उससे अगले दिन शाम को आप वीडियो शूट कर रहे हैं। तो देखिए सुबह कितने बजे दूध निकला था भाई साहब?
सुबह लेट निकाला भाई साहब आज, क्योंकि रात लेट आए थे, उठा नहीं गया भाई साहब सुबह।
ठीक है ठीक है, सुबह भी लेट निकला है दूध, लेकिन साइज देखिए झोटी का बहुत ही जबरदस्त, बहुत ही बड़ी है। वैसे जो सभी की बात करूं इसकी ए, मैंने ए, मेले की वीडियो देखी थी तो बहुत तगड़े जोश की बहुत जबरदस्त झोटी थी। घर पे कितना दूध था पहले वो भी आप सारा कुछ पूछेंगे। पहले तो जितने भी साथी झोटी बेच भी दी है नरेंद्र भाई ने, और इस खुशी में जो सारे भाई साहब भाई पहुंचे हैं सबका दिल से मैं धन्यवाद करता हूं, क्योंकि ये चीज जब आप देखेंगे कोई भाई अदर स्टेट के देखेंगे तो उनमें भी उत्सुकता बढ़ेगी कि हरियाणा में कितना चाव से पशु धन रखते हैं। तो नरेंद्र भाई घर पे कितना दूध था झोटी का?
साढ़े उन्नीस किलो दूध तोल के लेके गए थे भाई साहब यहाँ दो टाइम।
साढ़े उन्नीस था।
हाँ जी भाई साहब। और पहले दो टाइम में भाई साहब नौ किलो छह सौ पचास ग्राम, नौ किलो ढाई सौ ग्राम, और तीसरे टाइम में भाई साहब इसने नौ किलो डेढ़ सौ ग्राम दूध दिया।
ठीक है ठीक है। हम्म हम्म
उसके बाद जो टी सेट होने के बाद भाई साहब आठ किलो पाँच सौ पचासी ग्राम, छह टाइम की मिल्किंग हुई है भाई साहब।
ठीक है। हम्म
एक तारीख को वहाँ गए थे।
दो टाइम खाली की है?
हाँ जी हाँ जी, दो टाइम खाली, चार टाइम की भाई साहब वो हुई है।
अच्छा, चार टाइम मिल्किंग हुई?
चार टाइम हुई है भाई साहब।
अच्छा अच्छा ठीक है, मैं सोचा दो टाइम खाली तीन टाइम मिल्क।
नहीं भाई साहब, चार टाइम की मिल्किंग हुई है जी।
अच्छा अच्छा, तो लगभग उन्नीस किलो से ऊपर ऊपर की झोटी।
साढ़े उन्नीस सबको पता है भाई साहब इसका, जितने भी बंदे हैं सबने देख रखी है, सभी ने इसके बारे में पता है भाई साहब।
ठीक है, तो आप बेच भी दी झोटी?
ये भाई साहब अंकुर भाई अपने फ्रांस वाले से अपने पार्टनर थे पहले, उसको छह लाख पचासी हजार रुपए की सेल कर दी जी।
हम्म हम्म ठीक है। नहीं आप आप बता रहे थे छः छः पिचासी की झोटी दी है और कटड़ी।
हाँ, और ये कटड़ी भाई साहब गोलू खरकड़ा भाई है अपने, जो गाया के ऊपर काम करते हैं बहुत बढ़िया।
हाँ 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 हाँ,
एक लाख इक्यावन हजार की कल मेले में ही दूध पास होने के बाद उसको दे दिया अपन।
तो टोटल कितने हो गए? अलग अलग हुए या छह पिचासी में से ही कम किए हैं कटड़ी वाले पैसे?
नहीं नहीं नहीं, छह पचासी में कटड़ी अलग है भाई साहब, ये जो अंकुर की है।
तो कितने हो गए टोटल?
हाँ
फलाना एक बार कैलकुलेट करना भाई साहब, क्योंकि बच्चा तो इसी का है ना।
भाई साहब, झोटी में बहुत बढ़िया रेट लगन लग रहा था जी वहाँ, साढ़े नौ दस लाख रुपए भाई साहब बहुत बंदे ने लगाए।
अच्छा, कितने हो गए?
हाँ,
आठ लाख छत्तीस हजार रुपए। ठीक है, तो उधर नौ दस लाख रुपए भी लग रहे थे।
साढ़े नौ लाख रुपये लग रहे, दस लाख रुपये भाई साहब कई बंदों ने लगाए, लेकिन आपने देनी नहीं थी। अंकुर भाई से बात हो रही थी अपनी।
अच्छा, पहले बात हो गई थी।
हाँ बिल्कुल भाई साहब।
तो आठ लाख छत्तीस हजार रुपए ना, आठ लाख छत्तीस हजार रुपए, क्योंकि आप बात करें छह लाख पिचासी हजार रुपए की झोटी और कटड़ी अलग से।
हाँ जी, कटड़ी गोलू के पास जाएगी जी सुबह ये।
अच्छा, कल सुबह ही चली जाएगी।
हाँ जी हाँ जी।
ठीक है ठीक है। तो अगर कीमत की बात करें तो दोनों माँ बेटियों की आप इकट्ठी जोड़नी चाहिए तो आठ लाख और छत्तीस हजार रुपए का जो जोड़ा है, एक किस्म से ये कह सकता हूँ एक लाख चम्मन हज़ार की कटड़ी देख लो, इक्यावन हज़ार की।
इक्यावन भाई साहब।
एक लाख इक्यावन हज़ार की कटड़ी आप देख लो, मेरे ख्याल से ज़्यादा से ज़्यादा चालीस दिन की होगी भाई साहब।
नहीं, पाँच महीने की होगी भाई साहब, ये पिछले मालिक ने दूध नहीं पिला रखा जी।
अच्छा पाँच महीने की ब्याई है जो।
पाँच महीने की ब्याई हुई है भाई साहब, एक महीने की सम्राट थे मुकेरिया से प्रेग्नेंट है जी।
अच्छा पाँच महीने की ब्याई जोटी का भी उन्नीस किलो दूध था। तो ताजी ब्याई का कितना था नरेंद्र भाई?
बिल्कुल भाई साहब। ताजी का बीस प्लस रहा भाई साहब, कई बंदों ने देख रखा है इसका।
अच्छा।
खरेंटी बिश्ना के पास से अपन लेकर आए थे भाई साहब।
अच्छा ये तो कमाल की जोटी है भाई फिर। तो ये देखो जी, वैसे तो पचास दिन के, साठ दिन के इतने बड़े बच्चे हो जाते हैं।
दूध नहीं पिला रखा भाई साहब पिछले मालिक ने।
नरेंद्र, आपने ही कुछ ना कुछ तैयार की होगी फिर तो, जहाँ तक मेरा आइडिया।
बस अपने भी भाई साहब दस से बारह दिन होया है, ज़्यादा दिन नहीं होया, पाँच सात दिन मेला में दूध नहीं मिल, मिल पाया इसको।
तो ये देखो जी, डेढ़ लाख रुपए की कटड़ी, इतनी कटड़ी बिक गई है। तो लोग बोलते हैं कि छह लाख की, पाँच लाख की, चार लाख की झूठ होती है, लेकिन जिस दिन तैयार होएगी और माँ के जैसी निकलेगी तो मैं कहूँगा कोई मोल नहीं रहेगा कटड़ी का। तो भाई साहब, मोटरसाइकिल भी आप जीत लिया जोटी ने
हाँ मोटरसाइकिल पल्सर बाइक जीती है भाई साहब।
ठीक है ठीक है। तो आगे भाई साहब नरेंद्र अपने पास जैसे घर पे कितने पशु रखे हैं या बिक्री वाले कितने रखते हो?
भाई साहब घर पे तो कम ही रखा आप सेल परचेज का ही काम है जी अपना तो।
ठीक है।
हाँ जी।
एक जोटी और भी बहुत सुंदर।
ये मेले से खरीदी है भाई साहब, इसमें जब मेले में आई इसमें सतारह अठारह किलो दूध था भाई साहब, लेकिन देसी बंदा था, उसको पता नहीं था डाइट का।
हम्म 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 हम्म
कुछ बंदों ने, आपने पता ही है भाई साहब मेले में जानकार ज़्यादा होते हैं, कभी ये दे दे कभी वो दे दे, अब सेट कर दी भाई साहब जोटी।
हम्म।
लेकिन वो दो लाख अस्सी हज़ार की भाई साहब वो खरीदी है मेले से, पाँच लाख रुपए मेले में उसके लगे भी थे।
मेले से ही पाँच लग रहे थे।
हाँ साथ में कटड़ी दिखा दो एक बार।
हाँ चलो आ जाओ एक बार। तो ये देखिए, ये दो लाख अस्सी हज़ार की मेले से खरीदी है।
हाँ जी, इसमें ये खरग मैसी का था भाई, उससे खरीदी है जी।
सत हाँ हाँ। ठीक है।
हाँ जी हाँ जी, अभी दूध निकाल रखा है भाई साहब।
तो ये भी दो ही दांत होगी।
ये दो दांत भाई साहब, इसके साथ में कटड़ी है।
हाँ हाँ कोई नहीं कोई नहीं, करांगे होगी। अच्छा ये कटड़ी है और दो दांत जोटी है। दांत वैसे तो ये जोटी, वैसे तो मेला कमेटी ने सारे जोटियों की जब एंट्री की है, मेरे ख्याल से सब चेक किए हैं।
वीडियो वीडियो बनाई थी सभी की भाई साहब, एंट्री होते समय सभी भैंसों की वीडियो हुई थी।
ठीक है ठीक है। अभी भी दिखा देगी वो जोटी।
हाँ दिखा दे, कोई दिक्कत नहीं भाई साहब।
आप दिख, देख भी लेते हैं, क्योंकि कल को कोई भाई ये ना बोले के।
हाँ दिखा देते हैं।
वैसे तो देखा जाए तो देखिए जी, जैसा कि मैं कह रहा हूँ कि दो जोटियों के बराबर वज़न, लंबाई ऊंचाई की बहुत लाजवाब। और ये देखो,
आ जाओ आगे आ जाओ भाई साहब।
दो दांत जोटी है। मेला कमेटी ने प्रॉपर वीडियो बना के सारी जोटियों की और जब रखी है अपने पास। उनका कहना था कि दोबारा अगर कोई दांत तोड़ेगी तो बिल्कुल दो दांत है भाई।
देखो भाई साहब आ जाओ। अभी तो भाई साहब मेरे ख्याल से पाँच महीने और नहीं दान करना इसका,
बिल्कुल बिल्कुल जमा पर बिल्कुल पक्की बात है।
क्योंकि छोटे हैं ना।
हम्म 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 हम्म। ले आओ भाई सब जो आप माला वगैरह लेके आए हैं भाई। तो देखिए, जोटी को सम्मानित करने के लिए सबसे बड़ा जो विजेता है, आजकल ट्रैक्टर मोटरसाइकिलों का मेलों में चलन हो गया और पशुओं की दोबारा से कीमत होने लगी है। हम थोड़े दिनों में 25 लाख की 30 लाख की 50 लाख की दोबारा से बिकती हुई भैंसे देख पाएँगे जब ये ट्रैक्टर मोटरसाइकिल जीतने लगेंगी वैसे। ये भी देखिए अच्छे रेट में जोटी बिकी है। ले आओ भाई साहब, आ जाओ।
तो ये देखो जी, जो मान सम्मान है हरियाणा, फिर कहूँगा मैं पशुपालन का काम अगर आप अच्छी ब्रीडिंग करेंगे तो पशुओं के साथ जो है बहुत बढ़िया जो है कीमत बढ़ जाती है, उनकी कीमत बढ़ जाती है। तो ब्रीडिंग पे सारे भाई ध्यान दें। तो बहुत बढ़िया जी। नरेंद्र भाई और भी आप कुछ जो है कहना है या?
ना सुरेंद्र भाई क्या कहेंगे, बस मैं तो उन्हें कहूँगा भाई साहब झोटी साफ़ सुथरी है, इतना साइज़ मेरे ख्याल से दो दांत में भाई साहब मैंने तो आज तक देखा नहीं भाई साहब। और सबसे प्लस पॉइंट ये है भाई साहब, दो दांत के अंदर नॉर्मल, आप एक बार चारों साइड से गर्दन दिखा दो इसकी, कोई तो इंजेक्शन नहीं लग रहा भाई साहब।
बिल्कुल नहीं देखा भाई। हाँ हाँ। हम्म हम्म।
और आज भी भाई साहब अगर 20 किलो दूध यहाँ तोड़ना चाहो तो तोल उसको दो दिन बाद भाई साहब।
हम्म हम्म। ठीक है।
हाँ जी।
वैसे नरेंद्र भाई आपा चलो गर्दन दिखा भी देंगे, मेले में तो पहरेदारी भी थी आज।
हाँ जी हाँ जी। भाई साहब कैमरे, हर स्टोरी में कैमरा लगा हुआ था, हर स्टोरी में बंदा खड़ा था जी।
हाँ हाँ, आजकल तो हर मेले में यही काम हो गया ना।
बिल्कुल भाई साहब, जो दूध है वहाँ भाई साहब बिल्कुल साफ़ सुथरा, उम्मीद ये थी भाई साहब बीस प्लस दूध निकाल लें वहाँ जाके, लेकिन चलो भाई साहब जोटी बीमार हो गई, फिर भी भाई साहब मालिक ने बहुत बढ़िया साथ दिया अपना।
ठीक है। हाँ हाँ। हाँ हाँ हाँ, चलो फिर भी बढ़िया हुआ।
हाँ जी।
और जोटी का वैसे देखा जाए तो इतनी बड़ी जोटी है, कोई आज की डेट में दो दांत कटड़ी का इतना बड़ा जोड़ भी नहीं है। साफ सुथरा दूध, कोई टिक्का पिक्का बोतल कुछ नहीं।
चारों साइड से गर्दन दिखा दो सुरेंद्र भाई एक बार।
ये देख लो भाई, हट, ये देखो, कोई भाई ये ना समझे कि कोई टिक्के वगैरह, क्योंकि जब बोतल ही नहीं लगने दी तो टिक्के वाली या कोई भी किसी की तरह की ड्रग लगना तो नामुमकिन ही बात है, जब कमेटी ने बोतल ही नहीं लगने दी तो। वैसे पशुपालकों को थोड़ी सी समस्या होती है, लेकिन एक मेला कमेटी की जिम्मेवारी ज़्यादा बढ़ जाती है, वो भी क्या करें फिर अगर बोतल लग जाती तो नरेंद्र भाई कोई और बोलता कि अपनी आपकी।
भाई साहब सभी को डर यही था अगर इस भैंस के बोतल या कोई इंजेक्शन लग गया ना बुखार वाला भी, तो भाई साहब मेला खराब कर देंगे।
हम्म हम्म हाँ हाँ, तो
लेकिन चलो भाई साहब जोटी ने अपना बहुत बढ़िया साथ दिया सुरेंद्र भाई।
हाँ, तो कमेटी की भी आप देखनी चाहिए, उनकी भी गलती नहीं।
कमेटी वाले ने बोल भी दिया था, लेकिन आम पब्लिक नहीं मानी भाई साहब ने टिक्का नहीं लगन देवांगे कोई भी, ना कोई बोतल लागण देवांगे जी।
चलो कोई बात नहीं, फिर भी
चलो भाई साहब जैसे आपने ठीक मालिक की दया तो बढ़िया संभाली जोटी तो अपना साथ दे दिया जी।
ठीक है, ठीक है। तो ठीक है जी, सारे भाई जितने भी पहुंचे हैं, पीछे भी बैठे हैं, सबका धन्यवाद। जो वीडियो देख रहे हैं उनका भी धन्यवाद। और कमेंट्स करके जरूर बताना कैसी लगी जोटी। और आपके घर भी ऐसी ऐसी जोटियां अगर तैयार हो सकती हैं, अगर आप भी अच्छी ब्रीडिंग करेंगे, अच्छे बुल का चुनाव करेंगे, तो सारे भाई वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो और फेसबुक पेज पे देख रहे हैं तो फॉलो कर लो। सभी को मेरी तरफ से राम राम, नमस्कार, सत श्री अकाल।